हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं लाई हूँ मैक्सिकन टैको, जो बच्चों बड़ों दोनों को बहुत पसंद आता है। एकदम हेल्दी तरीके से बना हुआ है। आप बच्चों के टिफ़िन में दीजिए। यदि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो ये रेसिपी आपके लिए परफेक्ट है और हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी बहुत ज़्यादा है। एकदम चटपटा सा बन के तैयार होता है। तो करना क्या है, एक बर्तन ले लीजिए, उसमें एक कप आटा डाला है, नमक डाला है स्वाद अनुसार और पिज़्ज़ा सीजनिंग डाली है और एक चम्मच घी। इन सबको बहुत अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। अब हम इसका एक स्मूथ डो बनाएंगे। इसको, इस डो को ना ज़्यादा हमें हार्ड रखना है ना सॉफ्ट रखना है, जैसे कि हमारे पराठा का डो होता है उसी तरीके से ये देख सकते हैं आप। अब हम इसको कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए हम रेस्ट पर रख देंगे। चलिए अब हम इसकी फिलिंग के लिए अच्छा सा मसाला बना लेते हैं। तो करना क्या है, मस्टर्ड ऑयल लीजिए। यह मैंने एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल लिया है और यहाँ पर दो लंबे लंबे प्याज काटे थे। इसको बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। तेल, हाँ तेल आप मस्टर्ड ऑयल ही लीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इससे। और यहाँ पर मैं अच्छे से भूनने के बाद हम तीन आलू डालेंगे। यहाँ उबले हुए आलू डाले हैं, थोड़ा बड़े साइज़ के आलू थे। इसके बाद ढेर सारा धनिया पत्ती डालना है और आधी चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग, आधी चम्मच चाट मसाला, नमक स्वाद अनुसार और आधी चम्मच हमने यहाँ पर लाल मिर्च डाली है। यदि आप बहुत छोटे बच्चों के लिए बना लें तो लाल मिर्च स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये है ना बहुत चटपटा सा टेस्टी सा बनता है। थोड़ा सा चटपटा सा ही बनाइए तो ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ये देखिए अब हमारा आलू फिलिंग तैयार है। अब हमारा डो भी तैयार हो गया है। अब हम इसको छोटी छोटी बाइट कर लेंगे, इसको लोई बना लेंगे। ये क्या है ना बहुत छोटे छोटे से ही बनते हैं, ज़्यादा बड़े नहीं बनते हैं। तो आप छोटे ही बनाइए, आप इस तरीके से इसको बेल लीजिए। अदरवाइज़ क्या कर सकते हैं, आप बड़ी सी लोई बेल के उसको किसी भी कोई ढक्कन कोई कुछ भी हो तो उससे काट सकते हैं। अब हमें देखिए फिफ्टी परसेंट ही कुक करना है, इसको ज़्यादा नहीं करना है। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर सारी रोटियों को अच्छे से यहाँ पर कुक कर लिया है और ढक के रख दिया है जिससे कि ये हार्ड ना हो। अब हमने लगाया यहाँ पर टोमेटो सॉस। ये देखिए टोमेटो सॉस है, हम इसके ऊपर अच्छे से अप्लाई कर देंगे टोमेटो सॉस। ये रेसिपी इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ना, आप शाम के खाइए, डिनर लंच कभी भी खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। बच्चों को दीजिए, पार्टी वगैरह में सर्व कीजिए, किटी पार्टी होती है, बर्थडे पार्टी होती है, आप सर्व कीजिए। इसके बाद मैं यहाँ पर मोज़रेला चीज़ का यूज़ कर रही हूँ और मैंने जो फिलिंग बनाई थी वो रख देंगे इसके ऊपर से। ये देखिए अब हम और ज़्यादा मोज़रेला चीज़ का यूज़ करेंगे इसके ऊपर से। आप थोड़ा कम ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं चीज़ का यूज़। अब देखिए रोटी को अच्छे से फोल्ड कर देंगे। ये हमारा मैक्सिकन tacos तैयार है। अब हम इसको एक और बना के आपको दिखा दूँगी। रोटी ले लिए, उसमें हमने ये <clears throat> सॉस लगा लिया अच्छे से। अब हम इसमें मोज़रेला चीज़ डाल देंगे। ये ना रेसिपी आप स्कूल टिफ़िन में भी दीजिए ना, बच्चों को बहुत पसंद आएगी, मेरी गारंटी है। उनको खाने में बहुत टेस्टी लगता है। थोड़ा सा चटपटा सा बनाइए तो और ज़्यादा मज़ा आता है। यदि आपके बच्चे मिर्ची खाते हैं, आप बड़े लोग भी ये खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी तरीके से बना हुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। चीज़ का आप यूज़ थोड़ा सा कम कर सकते हैं, ज़्यादा ही नहीं खाना है तो थोड़ा सा कम चीज़ डाल दीजिए, लेकिन बहुत टेस्टी लगता है। जैसे बर्थडे पार्टी वगैरह बच्चों की होती है तो बनाइए, सबको बहुत पसंद आएगा। गेस्ट आते हैं उनको भी खिलाइए।
ये रेसिपी बहुत फटाफट बन जाती है, क्विक रेसिपी। आलू यदि घर पे हो ना तो फटाफट रोटी, यदि आपके पास रोटी बनी बनाई भी है ना तो भी आप इस तरीके से आप बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप रोटी बना के ही इसको बनाएं, यदि बची हुई रोटियों से भी ये बहुत ज़्यादा ऐसी इस तरीके से बन सकता है। ये देखिए हमारा तैयार हो गया सारे tacos. अब हम इसको बटर में अच्छे से सेक लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बटर डाल दिया है, इसको थोड़ा सा अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे क्योंकि ये ग्रिल तवा है। इस तरीके से हम इसको बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। इसको अलट पलट होने तक दोनों तरफ से बहुत अच्छे से सेकना है। गोल्डन ब्राउन होने तक थोड़ा सा क्रिस्प सा होना चाहिए क्योंकि खाने में बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए हमारा एकदम बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी सा मैक्सिकन tacos तैयार हो गया। कितने अच्छे से सिक के तैयार हुआ है ना, बहुत अच्छा लगता है। यदि आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी मोर रेसिपीज़ के मेरे चैनल को फॉलो कीजिए। ये देखिए कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है ना, कितना अच्छा लग रहा है ना खाने में, एकदम मुंह में पानी आ जाएगा। और इस तरीके से रेसिपी आपको यदि और चाहिए हो तो मेरे चैनल पे है, बच्चों की हेल्दी हेल्दी रेसिपीज़ भी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। जैसे रागी हुई, ज्वार हुआ, इन सब की रेसिपीज़ भी मैंने डाली हुई है।